Hello everyone, this is Arlene and a very warm welcome to all of you to my YouTube channel Diversify Knowledge. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mutual funds के बारे में, जो आने वाले 10 से 15 सालों के लिए Best mutual funds होने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला है दोनों एग्जिस्टिंग mutual fund investors और न्यू इन्वेस्टर्स के लिए। एक जो कॉमन क्वेश्चन आता है mutual funds के रिगार्डिंग वो ये है कि जिस mutual fund में हमने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है वो अच्छे रिटर्न्स बना के देने में कामयाब नहीं है, तो हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें किसी और फंड में स्विच कर लेना चाहिए, किसी और फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि हम बड़े रिटर्न्स बना पाएँ और फाइनेंशियली अपने फ्यूचर को सिक्योर कर पाएँ? तो आज के इस वीडियो में मैं आपके इन्हीं सब क्वेश्चंस को एड्रेस करूंगी और साथ ही हम जानेंगे थ्री Best mutual funds के बारे में जिनमें आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो और बड़े रिटर्न्स बना सकते हो सिर्फ आने वाले 10 से 15 सालों में और फाइनेंशियल फ्रीडम को एंजॉय कर सकते हैं। तो बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो साथ-साथ में लाइक करते जाइएगा और अपना ओपिनियन हमारे साथ कमेंट्स के थ्रू ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल diversifyknowledge को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर अभी तक आपने नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी नॉलेजेबल वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो चलिए आज का हमारा डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और बेसिक लेवल पे समझते हैं mutual funds के बारे में। अब कुछ लोग क्या करते हैं, stock market में डायरेक्ट पैसा इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन हर कोई इतना रिस्क उठाना नहीं चाहता क्योंकि एक अच्छा स्टॉक ढूंढना जो आपको फ्यूचर में बड़े रिटर्न्स भी बना के दे और वो आपको राइट प्राइस पे भी अवेलेबल हो, ये ढूंढना बहुत ही मुश्किल काम है। ऑल्सो सबको इतना नॉलेज भी नहीं होता और हर किसी के पास इतना टाइम भी नहीं होता कि वो इन डेप्थ किसी भी स्टॉक के बारे में रिसर्च करे। तो ऐसे में mutual funds एक बहुत ही अच्छी और सेफ ऑप्शन बन जाता है अपने पैसे को डाइवर्सिफाइड वे में इन्वेस्ट करने के लिए। Mutual funds में हम डायरेक्टली stock market में पैसा इन्वेस्ट नहीं करते। एएमसी यानी एसेट मैनेजमेंट कंपनी होती है जो mutual funds खोलती है यानी स्टार्ट करती है, हम अपना पैसा उनके थ्रू इन्वेस्ट करते हैं। तो बेसिकली आप और आप जैसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स एएमसी में अपना पैसा डालते हैं और कंपनी सारे पैसे को कलेक्टिवली अलग-अलग जगह पे इन्वेस्ट कर देती है। अब कंपनी आपके पैसे को कहाँ इन्वेस्ट कर रही है उसी बेसिस पे ही आपके रिटर्न्स जनरेट होते हैं। यानी कि कंपनी आपका पैसा इक्विटी में इन्वेस्ट कर रही है या आपका पैसा इंडेक्स में लगाया जा रहा है या फिर किसी गवर्नमेंट पॉलिसी या स्कीम में अगर आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है, उसी अकॉर्डिंग आपके रिटर्न्स जनरेट होते हैं। ICICI, HDFC, SBI, Aditya Birla, Tata, Kotak, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं ऐसी कंपनीज या बैंक्स की जिन्होंने अपनी अपनी एएमसीज खोल रखी हैं।
अब एएमसी आपके पैसे को कहाँ इन्वेस्ट कर रही है उसी आधार पे अलग-अलग तरह के mutual funds होते हैं। जैसे for example equity mutual funds में बहुत सारी अलग-अलग कैटेगरीज होती हैं, like large cap, mid cap, small cap, flexi cap, जो मिक्सचर है large, mid and small cap का एंड सो ऑन। और हर कैटेगरीज में बहुत सारे अलग-अलग mutual funds आपको अवेलेबल होते हैं। अब जहाँ तक रिटर्न्स की बात आती है तो कुछ इन्वेस्टर्स ज़्यादा रिस्क उठाने के लिए भी रेडी हैं बड़े रिटर्न्स पाने के लिए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर हम पिछले 10 से 15 साल का डाटा उठाएं और डिफरेंट इंडाइसेस के रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं, सभी कैटेगरीज के रिटर्न्स में हमें कुछ ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलता। कहने का मतलब है कि ओवरऑल अगर आप एक लंबे समय के निवेशक हैं और आप long term investments प्लान कर रहे हैं और बड़े रिटर्न्स बनाना चाहते हैं, तो आप अगर किसी भी कैटेगरी में अपनी investment करते हैं तो आप इक्विवेलेंट रिटर्न्स ही बना पाओगे, कोई ज़्यादा डिफरेंस में नहीं होगा। अब आते हैं आज के हमारे पहले क्वेश्चन पे जो मैंने स्टार्टिंग में आपसे बात की थी। जनरली इन्वेस्टर्स किसी भी mutual fund की पास्ट परफॉर्मेंस को देखते हुए अपना पैसा उसमें लगा देते हैं, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि जो फंड आज के टाइम में बेस्ट परफॉर्मर है वो आने वाले 10 से 15 साल में भी वैसा ही परफॉर्मेंस हमें देगा, वैसे ही बड़े रिटर्न्स हमें बना के देगा। तो ऐसे में इन्वेस्टर्स स्विच करने का सोचते हैं और उस पर्टिकुलर टाइम पे जो mutual fund बेस्ट परफॉर्मर होता है उसमें अपना पैसा लगा देते हैं। उस केस में भी कोई श्योरिटी नहीं होती कि जो फंड उस टाइम पे बेस्ट परफॉर्मर है वो आगे आने वाले टाइम में भी वैसे ही रिटर्न्स बना के देगा। तो इसीलिए इन्वेस्टर्स हमेशा स्विच करने की दुविधा में फंसे रहते हैं। तो जनरली वो बड़े रिटर्न्स बनाने में कामयाब नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल अभी कुछ ही साल पहले Axis blue chip fund large cap category में बेस्ट परफॉर्मिंग फंड रहा, इसीलिए बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने उस फंड में अपना पैसा डाला। लेकिन अगर हम पिछले एक से डेढ़ साल का परफॉर्मेंस देखें और कंपेयर करें तो Axis blue chip fund large cap category में वर्स्ट परफॉर्मिंग रहा। तो ऐसे में सभी इन्वेस्टर्स कंफ्यूज्ड हैं कि क्या हम स्विच करें या उस फंड को कंटिन्यू करें, अपनी investment को कंटिन्यू करें, और ऐसे ही और भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो कहने का मतलब है कि long term पर्सपेक्टिव से अगर हम सोचें तो कोई भी mutual fund हमेशा ही टॉप परफॉर्मिंग फंड नहीं रहता, लेकिन जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो ज़्यादातर इस गोल के साथ ही mutual funds में अपना पैसा लगाते हैं कि वो long term में एक बड़ी वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं। तो अगर मैं एक्टिव mutual funds की बात करूं तो जो करंटली टॉप परफॉर्मिंग फंड है, ज़रूरी नहीं है कि वो आने वाले 10 से 15 साल में भी आपको उतने ही रिटर्न्स बना के दे जितने आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। इससे पहले मैंने एक वीडियो किया था stock market for beginners करके, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप ज़रूर चेकआउट करें, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। उसमें मैंने बात की थी कि अगर आप mutual funds में सेफ investment करना चाहते हो तो आप इंडेक्स फंड में अपना पैसा लगा सकते हो, बिकॉज किसी भी और इंडेक्स के लिए ये बहुत ही मुश्किल होगा कि वो इंडेक्स को बीट कर पाए, क्योंकि ये मार्केट को रेप्लिकेट करता है, तो आप मार्केट जितने ही रिटर्न्स भी बना पाओगे।
इसीलिए बेस्ट ऑप्शन होगा कि आप निफ्टी 50 बेस्ड किसी इंडेक्स में अपना पैसा इन्वेस्ट करो, जहां आप इंडिया की टॉप 50 कंपनीज में इन्वेस्ट कर पाओगे। और इंडेक्स खुद से ही बहुत डायनेमिक होता है, तो इसमें poor performing stocks automatically index से बाहर हो जाएंगे और बेटर परफॉर्मिंग Stocks इंडेक्स में एंटर हो जाएंगे। तो इंडेक्स खुद ही रीबैलेंसिंग को भी देखता है, आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। तो आज का हमारा पहला Best mutual Fund होगा निफ्टी 50 बेस्ड इंडेक्स फंड। अब निफ्टी 50 में मल्टीपल इंडेक्स फंड्स अवेलेबल हैं, तो कौन सा बेस्ट होगा, इसके लिए आप दो पैरामीटर्स चेक करें। फर्स्ट होगा expense ratio and second one is tracking error. जितना कम एक्सपेंस रेशियो उतना ही फंड बेहतर होगा, जितना कम ट्रैकिंग एरर उतना ही बेहतर होगा वो फंड। इसीलिए आपको वो इंडेक्स फंड ऑप्ट करना है जिसका expense ratio and tracking error minimum होगा। अब क्योंकि इंडेक्स फंड जो है वो सिंपली इंडेक्स को रेप्लिकेट करता है, तो रिटर्न्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। इसीलिए आप किसी भी रिप्यूटेड Mutual Fund हाउस से निफ्टी 50 इंडेक्स ऑप्ट कर सकते हैं, including SBI, Kotak, HDFC, UTI और एक्सिस एंड एनी अदर। अब आते हैं आज के हमारे सेकेंड Mutual Fund की ओर, लेकिन उससे पहले अगर आपको हमारा वीडियो नॉलेजेबल लग रहा हो तो प्लीज़ इसे साथ-साथ में लाइक करते जाइएगा और अपनी राय हमारे साथ कमेंट्स के थ्रू ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब यहाँ तक हमने बात की निफ्टी 50 इंडेक्स फंड की, जहाँ पर आप इंडिया की टॉप 50 कंपनीज में इन्वेस्ट कर पाओगे। लेकिन अगर आप small cap and mid cap indices में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो क्या इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि small cap and mid cap companies के कुछ Stocks में लिक्विडिटी प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा होती है, तो इसीलिए ये फंड्स इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं हैं इंडिया में। तो अगर आप small cap and large cap companies में अपनी investment करना चाहते हो तो बेटर होगा कि आप एक्टिव mutual funds को ऑप्ट करें। अब यहाँ पे भी प्रॉब्लम ये है कि कई इन्वेस्टर्स को mutual funds की ज़्यादा Knowledge नहीं होती। समटाइम्स उन्हें लार्ज कैप कंपनी ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं और समटाइम मिड कैप या स्मॉल कैप बेटर लगती हैं, तो समझ में नहीं आता कि एक्चुअली करना क्या चाहिए। तो यहाँ I would suggest you to go for flexi cap category funds, जहाँ फंड मैनेजर खुद देखता है large cap, mid cap and small cap categories में कहाँ इन्वेस्ट करना है मार्केट कंडीशंस को देखते हुए। तो आज के इस वीडियो के लिए जो फ्लेक्सी कैप फंड मैंने पिक किया है उसका नाम है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड। एक 5 स्टार रेटेड फंड है और ये आपको यूएस मार्केट में भी इन्वेस्ट करने का एक्सपोजर देता है और इसका फंड साइज 33,615 करोड़ का है। एक वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है जिसका एनएवी 56.75 रुपीस का है और इसमें आप 1000 रुपीस पर मंथ से SIP भी स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर हम इनका पास्ट परफॉर्मेंस देखते हैं तो पिछले 5 साल के लिए फंड के एनुअलाइज्ड रिटर्न 18.5% के रहे हैं और ये अपनी कैटेगरी का बेस्ट परफॉर्मिंग फंड रहा है। वहीं पिछले 3 साल के लिए इनका एनुअलाइज्ड रिटर्न 31.7% का रहा है और लास्ट 1 ईयर के लिए 20.3% का रहा है।
अभी फिलहाल ये फंड थोड़ा अंडर परफॉर्म कर रहा है बिकॉज यूएस मार्केट में इन्वेस्ट करने का आपको एक्सपोजर फंड देता है, तो अभी यूएस मार्केट बुरी तरह से फॉल किया है, इस वजह से फंड में भी हमें ये इफेक्ट देखने को मिल रहा है। और फंड का एक्सपेंस रेशियो 0.73% का रहा है और यहाँ पे आप इनकी टॉप 10 होल्डिंग्स भी देख सकते हैं। तो इसीलिए एक बहुत ही अच्छा investment ऑप्शन है पराग पारेख फ्लेक्सी कैप फंड, जहाँ पे हमें सिर्फ पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पे जज नहीं करना है, हमें ये भी देखना है कि फ्यूचर में कितनी ज़्यादा इनके पास स्कोप है, कितनी अपॉर्चुनिटी है ज़्यादा रिटर्न्स बना के देने की इन्वेस्टर्स को। बिकॉज जैसे जैसे यूएस मार्केट ग्रो करेगा, यूएस इकोनॉमी राइज करेगी, इस फंड के भी रिटर्न्स उतने ही ज़्यादा बड़े होते जाएंगे। नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं आज के हमारे थर्ड mutual fund के बारे में, जो अगेन एक फ्लेक्सी कैप फंड है, जिसमें आप HDFC flexi cap, Axis flexi cap या फिर कोटक फ्लेक्सी कैप किसी को भी चूज कर सकते हैं। तीनों ही well established mutual fund houses हैं, तो इनमें से आप किसी को भी पिक कर सकते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए। तो अगर मैं कंक्लूड करूं तो थ्री Best mutual funds जिनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए वो होंगे Nifty 50 based index fund, Parag Parikh flexi cap fund और HDFC Axis या कोटक फ्लेक्सी कैप फंड में से कोई भी एक। और इसी के साथ ही आप सॉर्टेड रहोगे अपने mutual fund investments को लेके आने वाले 10 से 15 सालों के लिए। लेकिन ध्यान दीजिए, हमारी तरफ से किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी investment अपनी खुद की रिसर्च करते हुए करें और अपना मेहनत से कमाया हुआ पैसा बहुत ही ध्यान से कहीं भी इन्वेस्ट करें। और मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे आज के इस वीडियो से आपको बहुत ही हेल्प मिली होगी, नॉलेजेबल वीडियो रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक और नए धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, thank you for watching.